Good afternoon everyone, my name is Rahul. I welcome you all in your teaching warrior family. जैसे ही हम लोग mptet के previous year में आए हुए cdp के क्वेश्चंस कर रहे हैं, किसके कर रहे हैं? cdp के कर रहे हैं। जितने भी आज तक क्वेश्चंस पूछे गए हैं mptet के अंदर, वो सारे क्वेश्चन मैं आप, आपको कराने वाला हूँ और इसके 40 से ज़्यादा सेट हैं, तो आप प्लीज़ कंटिन्यू देखते रहिए इस सीरीज़ को और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि थोड़ा मोटिवेशन मिले इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखने का। तो पहला क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा कथन सत्य है। अब कह रहा है growth is only a mental process. आप एक चीज़ याद रखिए, कभी भी आपके सामने आ जाए ना ओनली या केवल, तो ये हमेशा ही क्या होता है, रॉन्ग होता है, तो इसे याद रखिएगा। तो नेक्स्ट है आपका heredity does not affect on learning process. आनुवंशिकता अधिगम को प्रभावित नहीं करती, तो ये गलत बात है, करता है। विकास केवल मात्रात्मक होता है, फिर केवल कह दिया, गलत हो गया। तो अधिगम क्या होता है, व्यवहारिक परिवर्तनों की प्रक्रिया है। क्या होता है, कंटिन्यू जो हमारे बिहेवियर में चेंज आते रहते हैं वही सब क्या है, लर्निंग है। तो बिहेवियर चेंज को ही हम क्या कहेंगे, लर्निंग कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। M M P I, Minnesota multiphasic personality test, इसे आपको याद रखना पड़ेगा। सीधा क्वेश्चन है कि एम एम पी आई में कितने स्केल दिए गए, तो इसमें कितने स्केल दिए गए, तो 10 दिए गए, ठीक है। और इसे मैंने जो याद किया वो ट्रिक ही है। मिनीसोटा में ऐसे एस ओ टी आर है सोता, तो मैंने सोता रहेगा, मैंने कब तक सोता रहेगा, अब तो बस कर बस 10, कब तक सोता रहेगा, बस कर 10 कर, तो इस तरीके से मैंने लिंक करके याद किया था इसे। निम्न में से कौन सा शिक्षण मनोविज्ञान का सिद्धांत नहीं है? ज्ञात से अज्ञात की ओर होता है, सरल से कठिन की ओर होता है, और स्थूल से सूक्ष्म की ओर होता है। स्थूल से सूक्ष्म की ओर किसमें होता है? आगमन विधि में। किसमें? आगमन में। मगर जटिल से सरल की ओर नहीं होता, हमेशा होता है सरल से जटिल की ओर, तो थर्ड इसका सही हो जाएगा। जो समावेशी शिक्षा है वर्तमान में, वो किस आधारित दृष्टिकोण के आधार पर शिक्षा की एक रणनीति है? तो आजकल जो समावेशी शिक्षा है ना, वो क्या है, हर किसी का अधिकार है। क्या है? अधिकार है। आप सहानुभूति, दान या उदासीनता नहीं कर रहे, ये बच्चे का अधिकार है जो आप उसे दे रहे हैं। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है जेंडर स्कीमा से। क्या है? Gender schema theory was introduced by. अब आप जैसे ही स्कीमा देखोगे तुरंत जल्दबाजी में प्याज लगाया होगा, और उसने पहले नंबर पे जो ऑप्शन में प्याज दिया वो दिया इसलिए कि बच्चा स्कीमा देखे और प्याज लगाए। मगर क्या ये जीएस है, क्या है? जेंडर स्कीमा है। तो जीएस को मैंने याद किया है सेंड्रा से। जीएस जेंडर स्कीमा किसने दी है? सेंड्रा बेन ने दी है, ठीक है। तो इसे याद रखेंगे आप, गलती से उसमें प्याज मत लगा दीजिए कभी। According to Vygotsky theory the most suitable introduction instruction to support social learning. तो वाइगोत्स्की के अनुसार सामाजिक अधिगम के समर्थन के लिए सबसे उपयुक्त क्या है? तो सबसे ज़्यादा वो वाइगोत्स्की किस चीज़ पे ध्यान देते हैं? सामाजिक पे देते हैं। किस पे देते हैं?
सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है इनका, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिए। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कहा है जब छात्र कार्य पर एक साथ काम करते हैं या व्यक्तिगत रूप से, तो इन्होंने किसकी बात कही है हमेशा, इन्होंने हमेशा जो बात कही है वो कही है कार्य जब बच्चे एक साथ रूप से करते हैं, तो इसका कौन सा सही हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। व्यक्तिगत रूप से कभी नहीं कहते, ये कहते हैं एक साथ मिलकर हमेशा कार्य करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा भाषा आधारित तर्क शक्ति पर निर्भर करता है, कौन सा ऐसा परीक्षण है जो भाषा पर आधारित होता है। तो इसमें जो है बरवल भाषा क्या होती है, मौखिक होती है ना आपकी, कैसी होती है भाषा, आप बोलते हो ना मुंह से, तो मुंह से जब बोलोगे तो बरबल हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व के किस पहलू से बच्चे के आउटगोइंग होने की संभावना बढ़ जाती है? मतलब कि बहिर्मुखी, जब आउटगोइंग मतलब बाहर के लोगों से बात करेगा, एक दूसरे को जानेगा पहचानेगा, तो ये कौन से होते हैं, एक्सट्रोवर्ट होते हैं। क्या होते हैं, एक्सट्रोवर्ट या एक्स्ट्रावर्जन होते हैं। क्या होते हैं, एक्स्ट्रावर्जन होते हैं। और इनकी ऐसे बच्चों की कौन सी स्किल अच्छी होती है, इंटरपर्सनल। कौन सी, इंटरपर्सनल स्किल बहुत अच्छी होती है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखेंगे आप। बहिर्मुखी बच्चा वो होता है जो सामने वाले में इंटरेस्ट लेता है या दो लोगों से घुलता है मिलता है, ऐसे बच्चे को कहते हैं बहिर्मुखी व्यक्ति। अब बंडूरा ने ना चार स्टेजेस दिए हैं। बंडूरा ने क्या दिया, सामाजिक अधिगम सिद्धांत दिया है, बोबोडोल पे इन्होंने प्रयोग किया था, किस पे, बोबोडोल और जोकर पे, किस किस पे, बोबोडोल और जोकर, जोकर पे। तो इन्होंने कहा था कि बच्चा ना समाज से ही अधिगम करता है, तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसका है, बंडूरा का है। और इन्होंने क्या क्या दिया, अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन, चार इन्होंने ये प्रोसेस दिए, तो इसे आप याद रख लीजिएगा। मैंने कराई इसे याद, ए आर रहमान में बहुत मोटिवेशन है, तो ए आर रहमान में बहुत मोटिवेशन है, इस तरीके से मैंने इसे याद किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोर अपनी स्वयं की छवि बनाते हैं और अपने स्वयं के विचारों को एकीकृत करते हैं कि वे किस तरह संदर्भित होना चाहते हैं, यह कहलाता है। किशोर क्या है, किशोर मतलब आपकी जो एडोलसेंस पीरियड, एडोलसेंस, ठीक है, तो इसमें क्या होती है, पहचान की सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है कि हम कैसे अपनी आइडेंटिटी बनाएं। तो किस चीज़, तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाए, ईगो आइडेंटिटी। आप एक चीज़ याद रखिएगा, बहुत सारे टीचर्स ना यूट्यूब पे उल्टा सीधा पढ़ा देते हैं, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा देते हैं, तो इतना सिंपल भी नहीं आता है पेपर। तो आप पेपर जो है पहले उसे देखिए कैसा आ रहा है, उसी के हिसाब से पढ़िए। तो आप इन क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान दीजिए जो आए हुए हैं। अब ऐसे मैं पेडागोजी के सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा दूं कि बच्चा दस दिन से नहीं आ रहा है क्लास में तो क्या कारण है, सीधे पीटना चालू करेंगे या पूछना, तो सबको पता है कि एकदम से कोई पीटता नहीं है, सब पूछेगा ही कि बच्चा क्यों नहीं आ रहा। तो इस तरीके के क्वेश्चन अब उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है, फैक्चुअल क्वेश्चंस भी खूब आ रहे हैं, तो जो मैं करा रहा हूँ previous year इस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिए। भावनाओं की अभिव्यक्ति, बच्चा कब कहने लगता है अपनी भावनाओं, मतलब उसे अगर प्यास लगी है तो मम बोलेगा, और उसे टॉयलेट जाना है तो शू बोलेगा, शू आई है, या अगर उसे वॉशरूम जाना है मतलब कि लेटरिन करने जाना है तो बोलेगा छी आई है, छी। तो इस तरीके से बोलता है। क्योंकि मेरी भी एक भतीजी है, दो साल कुछ महीने की तो मुझे पता है ये उसके बारे में अच्छे से। मैं उसको ना, उसके व्यवहार को देखता रहता हूँ कि वो कैसे कर रही है। जिस तरीके से प्याजी ने ऑब्जर्व किया था, उसी तरीके से मैं भी चाहता हूँ कि मैं उसे ऑब्जर्व करूँ कि उसके क्या क्या बदलाव आते हैं। तो ये सब कहाँ स्टार्ट हो जाता है? तो ये सब स्टार्ट हो जाता है अर्ली चाइल्डहुड में। और अर्ली चाइल्डहुड कितने से? दो से लेके छः साल तक चलता है। ठीक है? तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। ठीक है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? इसमें से कौन सा ब्रिज की तरह काम करता है बिहेवियर और कॉग्निटिव के बीच में? तो कॉग्निटिव की बात किस किसने की है? आपके प्याजे ने की है और किसने की है? वाइगोत्स्की ने की है और जेरोम ब्रूनर ने की है। इन तीनों ने तो की है कॉग्निटिव और बिहेवियर की किसने की है? व्यवहार शब्द जो दिया था वो मैकडूगल ने दिया था, याद रखिएगा। मैकडूगल ने 1905 में दिया था और व्यवहारवाद किसने दिया था? ये वाटसन ने दिया था। ठीक है, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इसे याद रखिएगा। और व्यवहारवादी कौन है? ये जितने भी स्किनर हैं या पावलव हैं या थॉर्नडाइक हैं, ये सब क्या है? व्यवहारवादी हैं। तो जो व्यवहारवाद और संज्ञानवाद के बीच का काम करता है तो वो क्या करता है? सामाजिक अधिगम सिद्धांत। सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसकी तरह काम करता है? इसके ब्रिज की तरह। और सामाजिक अधिगम किसने दिया था? ऊपर मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ, वो आपको बंडूरा ने दिया था। बंडूरा ने चार स्टेप बताए थे, अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन। इन्हें आप याद रखिएगा। इनमें से कौन सा कथन योग्यता और क्षमता के संबंध में सत्य है? तो इसमें से कौन सा सत्य है? अब देखिए, जैसे मुझे नहीं आ पा रहा तो इसमें ऑप्शन मुझे समझ में नहीं आया, तो मैं क्या करूँगा? जो सत्य है उसे छांट लूँगा, बाकी को मैं छोड़ दूँगा, ठीक है। तो हमें कुछ करने की जो क्षमता होती है ना, एक जन्मजात संभावना है कि हम कितना कर सकते हैं। जो हमारी जन्म से ही कुछ क्षमताएँ होती हैं कि कुछ करने के लिए जो क्षमता है ना, वो एक जन्मजात संभावना होती है, योग्यता नहीं होती कभी भी। योग्यता तो हम बढ़ा सकते हैं, मगर जो हमारी क्षमताएं हैं ना, वो हमारी जन्मजात संभावनाएं होती हैं। तो इस तरीके से जैसे मेरे को ये आता था, ये पॉइंट मैंने पढ़ा हुआ है, तो इसके आधार पर मैंने देख लिया ये सही है और बाकी सब गलत है। इस तरीके से भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आईक्यू की बात किसने की? आईक्यू है emotional intelligence, emotional intelligence, intelligence और इमोशनल, सॉरी वो ईक्यू है। मैंने जो आपको बता दिया है अभी इमोशनल इंटेलिजेंस, वो क्या है आपका? ईक्यू है। क्या है? ईक्यू को कहते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस, जो कि किसने दिया है? गाल्टन ने दिया है। इसे याद रखिएगा, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन हो गया। और यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है आईक्यू। इंटेलिजेंट क्वेश्चन की बात किसने की है? अब देखिए, अगर यहाँ पे ऑप्शन में स्टर्न नहीं दे रखा तो हम यहाँ पे जब स्टर्न नहीं दे रखा तो टर्मन हमें लगाना पड़ेगा। अगर स्टर्न दे रखा होता तो 1912 में इसका इंट्रोड्यूस जो किया था वो स्टर्न ने किया था, और 1916 में जब फॉर्मूला फाइनल किया था वो किसने किया था? टर्मन ने किया था। फाइनल फॉर्मूला में क्या था? M A upon C A into hundred, और जो स्टर्न ने दिया था वो M A upon C A दिया था, और जब फाइनल में इंटू हंड्रेड किसने लगाया था? टर्मन ने लगाया था। और इसमें जो एम ए है, मानसिक आयु, ये किसने दिया था? ये बिने ने दिया था 1908 में, इसे भी याद रखिए। और सबसे पहले बुद्धि का जो प्रयोग किया था वो बिने ने किया था 1905 में। और एक कारक का सिद्धांत किसने दिया? अल्फ्रेड बिने ने दिया, इसे भी याद रखिएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह मनोवैज्ञानिक जिसने पता लगाया कि बच्चे के वास्तविकता की धारणा वयस्कों से नहीं सीखी जा सकती, इसका निर्माण होता है। इस बात पर किसने जोर दिया था कि बच्चे ना जो वयस्कों की धारणा को नहीं सीखते वो खुद से ज्ञान का खुद निर्माण करते हैं। या जिस किसने कहा है कि बच्चा ना एक नन्हा वैज्ञानिक होता है, और किसने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ दी हैं और नैतिक विकास की तीन अवस्थाएँ दी हैं, किसे हम सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं? अब आप अंदाज लगाइए तो ये कौन है? ये सब किसके बारे में बताया मैंने? जीन पियाजे। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ दी हैं। अगर आपसे कोई कहे कि नैतिक विकास क्या जीन पियाजे ने दिया है, तो हाँ, जो आपके कोहलबर्ग है ना, जिसके बारे में आप सबसे ज़्यादा पढ़ते हो, कोहलबर्ग ने आपका नैतिक विकास दिया, तो कोहलबर्ग ने भी जिसे फॉलो किया वो थे आपके जीन पियाजे, तो आप इसे याद रखिएगा। और स्किनर ने क्या दिया? आर एस एस, तो रिस्पॉन्स स्टिमुलस थ्योरी किसने दी? स्किनर ने। तो आर एस बॉन्ड किसने दिया? स्किनर ने। इसे आप याद रखें। और गार्डनर ने कितने तरीके की बुद्धि बताई आपकी? आठ तरीके की इंटेलिजेंस बताई कि दिमाग में हमारी बुद्धि कितने तरीके की होती है? आठ तरीके की। ठीक है। किस अवस्था में बच्चा तर्क करने लग जाता है? आपका बच्चा तर्क कब करेगा ये सोचिए। तो तर्क करने की जो आपकी अवस्था आएगी वो आपकी अवस्था जो है वो आपका सोलहवां क्वेश्चन है। तो एक सेकंड रुकिए, इसमें देखते हैं कि अडोलसेंस होगा कि लेट होगा। आप ये देखिए उत्तर वाले अवस्था में आ जाएगी। आप इस शैशव अवस्था में तर्क तो करता नहीं, केवल वो अनुकरण करता है। अर्ली चाइल्डहुड में पूछता है कि क्या है ये, कैसे है, और यहाँ जब लेट चाइल्डहुड में आ जाता है तो फिर तर्क करने लग जाता है कि ये जो है वो ऐसे ही क्यों है, हम इसे चेंज क्यों नहीं कर सकते। फिर वो तोड़ना चीज़ों को स्टार्ट कर देता है, खिलौनों को तोड़ता है इस स्टेज में सबसे ज़्यादा लेट चाइल्डहुड में। वो ये देखना चाहता है कि ये ऐसी चीज़ है तो क्यों है, इसके पीछे रीज़न क्या है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शिक्षक को समूह के दृष्टिकोण के बजाय एक डैश के दृष्टिकोण को ध्यान देना चाहिए। अब देखिए दो तरीके के दृष्टिकोण होते हैं, एक सामूहिक होता है और एक व्यक्तिगत होता है। तो इन्होंने कह दिया कि दृष्टि इस सामूहिक के बजाय जब ये तो हटा दिया तो कौन सा आएगा, फिर व्यक्तिगत ही तो बच गया। आपको नहीं भी पता होगा ना आंसर तो आप सीधे निकाल सकते हैं। दो तरीके के होते हैं, एक तो सामूहिक एक व्यक्तिगत। जब सामूहिक के बजाय काम करना है तो कौन बच गया, व्यक्तिगत बच गया आंसर इसका। बहुत सारे आंसर आप ना थोड़े से गैस करके भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा दिमाग को ना खुला रखिए, सोचने को ना थोड़ा डाइवर्जेंट थिंकिंग करिए। कैसी डाइवर्जेंट थिंकिंग करनी है, हमें चारों दिशाओं में सोचना है। जैसे यहाँ पे हमें तो जब हम चारों दिशाओं में सोचते हैं उसे डाइवर्जेंट थिंकिंग कहते हैं। निम्न में से क्या संकेतन मेटा कॉग्निशन का पहलू नहीं है? तो मेटा कॉग्निशन का जो पहलू नहीं है उसमें क्या होता है, जो संज्ञानात्मक रणनीतियों में संशोधन भी होता है, योजना भी बनाते हैं और निगरानी। सबसे पहले हम योजना बनाते हैं, फिर निगरानी करते हैं, फिर आखिरी में संशोधन करते हैं। मगर चेतना में लाना ये कभी भी मेटा कॉग्निशन का पार्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से कौन सा शिक्षण प्रक्रिया के बारे में सत्य नहीं है? तो इसमें जो शिक्षण प्रक्रिया के बारे में सत्य नहीं है वो है आपका शिक्षण एक उद्देश्य के साथ अधिगम प्रक्रिया है, और शिक्षण में अधिगम की पूरी प्रक्रिया नहीं होती है, शिक्षण के लिए अनौपचारिक बुनियाद की आवश्यकता नहीं होती है।
औपचारिक बुनियाद, सॉरी, तो यही नहीं है, औपचारिक बुनियाद की आवश्यकता होती है शिक्षण में। किसकी? औपचारिक की। आप कॉलेज जाते हो, आप सीखते हो, क्लासेस चलती हैं और फिक्स्ड शेड्यूल होता है, तो वो सब क्या है, आपका औपचारिक शिक्षा की भी आवश्यकता पड़ती है। तो ये कह रहा है औपचारिक की नहीं पड़ती, तो यही आपका क्या हो जाए, सत्य नहीं हो जाएगा। तो ये क्या है, सत्य नहीं, क्योंकि इसने नहीं बोल दिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से क्या विचार विमर्श प्रक्रिया के लिए लागू नहीं होता? तो जो विचार विमर्श प्रक्रिया के लिए लागू नहीं होता वो है आपका विचारों की आलोचना करना। क्योंकि हमारे जो ब्रेन स्टॉर्मिंग है, ब्रेन स्टॉर्मिंग में क्या करते हैं हम लोग ना सोचते हैं और कुछ एक नए आइडिया को जन्म देते हैं, मतलब क्रिएटिविटी पैदा करते हैं। तो क्रिएटिव बच्चे क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं और इस पर अपना क्लास में बहुत ज़्यादा जोर भी दिया जाता है। असामान्य विचारों का सृजन करते हैं, नए के साथ आने के लिए विभिन्न विचारों को जोड़ते हैं, गुणात्मक की तुलना में मात्रा अधिक महत्वपूर्ण है, तो इन चीज़ों पर जोर देते हैं। जबकि आलोचना वगैरह की हम कहीं पे भी बात नहीं करते, साइकोलॉजी में हम कहते ही नहीं कि आलोचना पे ध्यान दो। जो मार्टिन और हेलवर्सन है, इन्होंने किस चीज़ पे काम किया है? तो इन्होंने जो बात काम किया है, मैंने इसे जो याद किया है, याद करने की ट्रिक देख लो क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन है। मार्टिन में क्या आ रहा है, मार, क्या आ रहा है, मार। अगर तुम किसी मार लगाओगे तो उसमें क्या आ जाएगी, उसमें आ जाएगी विकृति। क्या आ जाएगी, विकृति। विकृति मतलब टेढ़ापन। अगर किसी में मार लगाओगे तो उसके पैर वैर टूट गया तो टेढ़ा हो जाएगा। तो हमारी जो दिमाग में जो स्मृति में विकृति आ जाती है वो मार खाने से हो जाती है, ज़्यादा मार, तो इसीलिए तो मार पिटाई बंद कर दी, इसीलिए कॉर्पोरल पनिशमेंट बंद कर दी। ये केवल समझाने का तरीका है, इसे अदरवाइज मत लीजिए। तो जो इसका आपने मार्टिन और हेलवर्सन ने किस चीज़ पे काम किया है, स्मृति की विकृति पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनोरेक्सिया और नर्वोसा से ग्रसित बच्चे को विशिष्ट रूप से क्या समस्या हो सकती है? जो एनोरेक्सिया नर्वोसा की समस्या है तो इसमें क्या होगा, प्रॉब्लम होगी बॉडी इमेज के साथ। किसके साथ प्रॉब्लम होती है, बॉडी इमेज के साथ। तो जो मैंने इसे बॉडी और एनोर बॉडी, एनोर बॉडी इस तरीके से थोड़ा सा लिंक करने की कोशिश कीजिए। जो नर्वस सिस्टम किसमें होता है, हमारा बॉडी में होगा। हमारा नर्वस किसमें होगा, नर्वस सिस्टम किसमें होता है, हमारा बॉडी के अंदर होता है। इस तरीके से थोड़ा याद करिएगा इसे। टैगोर ने कहा था कि टैगोर द्वारा एक कहानी को याद रखने में बच्चे की मदद करने की अधिक संभावना क्या है? तो इसमें जो सबसे अधिक संभावना है जो टैगोर जी ने वर्क किया है वो नैतिक पे किया है, कहानी की नैतिक पे, कहानी की नैतिक पे। और नैतिक विकास पे सबसे ज़्यादा काम और किसने किया है? कोहलबर्ग ने किया। किसने? कोहलबर्ग। कोहलबर्ग ने किसको फॉलो किया था? उन्होंने किया था प्याजे को। कोहलबर्ग ने कितनी थ्योरी और लेवल दिए थे? लेवल दिए थे तीन और स्टेज दी थी सिक्स। इस चीज़ को भी याद रखिएगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने से पहले आहार से कैफीन और चीनी को समाप्त करना चाहिए, सुनिश्चित करता है। अब ये कह रहा है कि कैफीन और चीनी को ख़त्म कर देना चाहिए, तो इससे क्यों ख़त्म कर देना चाहिए, क्या सुनिश्चित करना? जैसे कि आप सोते हो ना, या कभी आप चाह रहे हो कि मैं नहीं सोऊं, तो आप क्या पीते हो, कॉफ़ी पी लेते हो। क्या कॉफ़ी में होता है ना कैफीन होता है, क्या होता है कैफीन, और चीनी भी डालते हो, तो इससे क्या होता है आपको नींद नहीं आती। तो आप अगर कॉफ़ी में से कैफीन और चीनी को ख़त्म कर दोगे तो आपको क्या आएगी, अच्छी नींद आएगी। इस चीज़ को याद रखिएगा। हमेशा कॉफ़ी में क्या पाया जाता है, कैफीन। ये जीएस में भी क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत ज़्यादा। आमतौर पर अर्थगत स्मृति में जानकारी कैसे, जो आपकी सिमेंटिक मेमोरी होती है उसमें नेटवर्क के साथ जुड़े रहते हैं, एक चीज़ इससे जुड़ी है, इससे जुड़ी है, इससे जुड़ी है, फिर इससे जुड़ी है, फिर इससे जुड़ी है, इस तरीके से आप नेटवर्क के साथ जोड़ते जाते हैं एक दूसरी मेमोरी को। और इन्हीं सबको क्या कहा है पियाजे ने, स्कीमा कहा है। और ऊपर जेंडर स्कीमा पढ़ा था हमने, तो उसका एक अलग ही आंसर था, जेंडर स्कीमा का अलग था आंसर, ठीक है, उसे आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका कैंसिल कर दिया गया था ये वाला क्वेश्चन, तो जो कैंसिल कर दिया गया उसे हम नहीं कराएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ट्वेंटी सेवन। इसमें कह रहा है कि माइल्ड रिटार्डेशन, जो आपकी मृदु मंदता होती है, तो वो कितने से लेकर कितने तक होती है। माइल्ड को मैंने पता है हमेशा किससे याद किया है, मिल्क से याद किया है। किससे, मिल्क से। और मिल्क कितने रुपए किलो चल रहा है, पचास, तो पचास से सत्तर, इस तरीके से मैं याद करता हूँ इसे। माइल्ड रिटार्डेशन को किस श्रेणी में आते हैं, पचास से सत्तर। तो मैं जिस तरीके से खुद याद करता हूँ ना, मैं खुद चाहूँगा आप भी उसी तरीके से करें, तो चीज़ें ज़्यादा टाइम तक के लिए रहती हैं। बच्चों की समस्याओं को सुलझाने में कौशल में सुधार के लिए निम्न में से क्या किया जा सकता है? केवल विचारों के बारे में बात करने या लिखने के लिए बच्चों को आमंत्रित करना, बच्चों में केवल कहानियों के लिए चित्र बनाने को कहना, केवल ब्लॉक और मॉडल का उपयोग करना। आप एक चीज़ और याद रखना, अगर आपके तीन ऑप्शन में केवल दे रखा है, तीन ऑप्शन में केवल दे रखा है और चौथे में उपयुक्त सभी दे रखा है, तो हमेशा आंसर सही होगा उपयुक्त सभी। सौ परसेंट वाला केस बता रहा हूँ मैं। और ये जो मैं आपको तीन से चार टीचर्स की ट्रिक सिखा रहा हूँ, आप अध्ययन मंत्रालय, let's learn, एड्यूटैप और आपके चंद्रा इंस्टीट्यूट, तो इनकी जो ट्रिक्स हैं, इनसे जो मैंने सीखा है उसके द्वारा मैं आपको बता रहा हूँ। या जो हिमांशी मैम है या जो रोहित सर है, तो इनकी जो ट्रिक्स हैं उनका आप फ़ायदा उठाइए। समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या होता है? समावेशी शिक्षा का अर्थ होता है education for all in school. तो स्कूल में सभी के लिए जो शिक्षा होती है उसे हम क्या कहते हैं, समावेशी शिक्षा। और आजकल हम किस चीज़ पर फोकस करते हैं, समावेशी शिक्षा पर ही फोकस किया जाता है। आपका लास्ट क्वेश्चन है वो है G A D stand for, G A D full form पूछिए कि जी ए डी क्या होता है, तो ये होता है generalised anxiety disorder, generalised anxiety disorder. इस तरीके से आपके थर्टी क्वेश्चन मैंने फाइनल पूरा करा दिया ये। अब देखिए आप प्लीज़ हेल्प कीजिए ना, आपकी हेल्प की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है कि आप अगर शेयर करेंगे ना तो मैं इसे सीरीज़ को कंटिन्यू कर पाऊँगा। आपके लिए मैंने बड़ी मुश्किल से अरेंज किए हैं सारे पेपर, तो प्लीज़ आप लोगों से बहुत ज़्यादा निवेदन है कि लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहिए और चैनल के साथ बने रहिए। आपको डेली ये वीडियो मिलेगी एक बजे, दोपहर में एक बजे, और सुबह छः बजे मैं हिंदी की वीडियो डालता हूँ, तो उसे भी देखिए, बहुत ज़्यादा आप में इंप्रूवमेंट होगा। जय हिंद, जय भारत।